दोस्तों अभी अभी जब हम अपना जो है PAN Card ऑर्डर कर रहे थे, अपना PAN Card रीप्रिंट कर रहे थे, Pvc pan card को ऑर्डर कर रहे थे, तो दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम देखने को मिलती है। शायद दोस्तों जब भी आप जो है अपना Pvc pan card order करें, अपने PAN Card को रीप्रिंट करें, तो आपको शायद इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है request for reprint of PAN card. दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम इसी वीडियो में सॉल्व कर देंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है नीचे, your request for reprint of PAN card could not be processed due to some technical issue. Please try after some time. If the problem persist, please write to us at teninfo at N S D L dot C O dot in. मतलब कि दोस्तों यहाँ पर ये बता रहे हैं कुछ टेक्निकल इशू है जिसके कारण जो आपका PAN Card है जो रीप्रिंट नहीं हो पा रहा है, तो आप जो है कुछ समय बाद करें। दोस्तों रीप्रिंट करने से पहले PAN Card को आपको एक काम और करना है, वो हम आपको बता देते हैं। उस काम को सबसे पहले करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और सर्च बार में टाइप कर देना है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। जैसे ही दोस्तों आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एक नया पेज आ जाएगा जिसमें आपको दूसरी वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, होम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। आपको इसी वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर कर देंगे क्लिक तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई योर पैन। आपको दोस्तों इसी पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई योर पैन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ तीन स्टेप से गुजरना होगा। कौन कौन से स्टेप है सब कुछ समझेंगे। आपको यहाँ पर पैन नंबर डाल देना है, नीचे आपको फुल नेम डाल देना है, जो नेम आपका PAN Card में डाला हो। तो पहले पैन नंबर और फुल नेम को डाल देते हैं। आप देख सकते हो कि हमने पैन नंबर डाल दिया, नेम डाल दिया। अब हमें डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, तो हम क्या करेंगे, कैलेंडर के आइकॉन पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर ये अक्टूबर 2023 दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, क्योंकि अभी अक्टूबर चल रहा है इसलिए। जब आप नवंबर में कर रहे होंगे, नवंबर मतलब जो भी मंथ और ईयर में आप ये काम करेंगे तो आपको वो देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पर देख सकते हो आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर होती है, तो सिलेक्ट कर लीजिए, वरना यहाँ से जो है बैक क्लिक कर दीजिए। बैक पर क्लिक करेंगे तो उन्नीस सौ बानवे से आ जाएगा। यदि इसमें भी नहीं मिलता है तो और आगे क्लिक कर दीजिए। तो हम यहाँ से जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। अब आपको यहाँ से जो है अपना मंथ सिलेक्ट कर लेना है। ईयर हमने सिलेक्ट कर ली, अब मंथ सिलेक्ट कर लेंगे। मंथ सिलेक्ट करने के बाद अब डेट जो है सिलेक्ट कर लेंगे। आप लोग देख सकते हो पैन नंबर सिलेक्ट हो गया, फुल नेम डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ आप डालना सीख गए। अब हमें यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देना है। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर भी डाल दिया। अब कंटिन्यू के ऑप्शन पर कर देंगे क्लिक। जैसे ही हम कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो ओटीपी आ गया है। उस ओटीपी को हमें यहाँ पर डाल देना है। आप लोग देख सकते हो income tax department do not share your OTP with anyone, तो हमें इस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। आप देख सकते हो कि ओटीपी डाल दिए। ओटीपी डालने के बाद वैलिडेट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हो verify your PAN, PAN is active and detail are as per PAN. मतलब कि दोस्तों हमारा जो है PAN Card एक्टिव है और पूरी तरीके से वेरीफाई हो गया है। अब आप अपना PAN Card ऑर्डर करेंगे तो आपको ऐसी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। यदि फिर भी आपको इसी तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो आप कमेंट कीजिएगा, हम दूसरे तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यदि आपने अपना नया नया PAN Card बनाया हुआ है तो आप जो है पाँच से छः दिन वेट कर लीजिएगा।